हलो प्यारो स्वाहत आफ सभी का xp classes मेरा नाम है मुकुंद और आगा है हम लोग एक और बहतरीन class के साथ जहां पर मैं आपको बता रहा था कि ncrt book के अंतरकत आपके लिए कौन से ऐसे सवाल है जो बहुत ही ज्यादा खास होने वाले हैं और बहुत ही ज्यादा important है उन सभी प नहीं ठीक है ना चले तो हम लोग बात कर लेते हैं कि चैप्टर नमर दो के लिए आपके पास क्या-क्या important सवाल है पहले बात अगर कोई भी वेक्ति चैप्टर नमर दो लगाना जायता है ना बहुत छोटा चैप्टर है बहुत जल्ली लग जाएगा और बहुत ही simple chapter है तो इसमें घबरानी की तो किसी प्रकार की कोई problem नहीं होनी जाई आपको है ना तो अगर हम लोग बात कर रहे हैं तक ही पूरे साल मैंने आपके लिए मेहनत किये पूरे साल आप लोगों ने अपने लिए मेहनत किये और हम लोग उन्हें लच्छ रखा है कि इस बार फोड़ना है हमको hundred out of hundred hundred out of hundred फोड़ने के लिए मैंने आपको एक तरकीद दी है एक आइडिया दिया है और एक प्लान के साथ हम लोग चले हैं पूरे साल और वो प्लान यह हमारा कि हमको NCRT complete करना बढ़िया तरीके से लिखना है इसके अलावा हमको PYQ लगाने हर हाल में बढ़िया त पूरे साल तयारी किए तो आप अपने अंदर confidence जरूर से जरूर महसूस कीजिएगा और अपने अंदर यह confidence आपको बनाए रखना है इसके अलावा मैं आपसे हर बार यहीं चीज बोलते आया हूं कि आपको NCRT में एक काम जरूर से जरूर कर लिना है और वो है NCRT के example and MCQ य तो ज्यादत दे नहीं लगाएंगे हम लोग बात करने वाले हैं पिरत्रलोम त्रकॉनमीती फलंज जो कि आपका chapter नमबर दो है इन्वस्ट इक्नोमेंट्रिक फंक्सन इसके NCRT बुक के जो most most important question है उस पर बढ़िया तरीके से लगाने वाले हैं टिक और अब हम लोग चलते कर दो त्यादा important है जयते हैं फटा-फटा यहां पर आपको बहुत कुछ चीज़ें देखने के लिए बहुत कुछ जानने जाते हैं इस तरीके से आपको आपकी नजर में थोड़ा वाई रहना ही चाहिए इन आप सांप्सका भी देख सकते बाप्क बास के लिए काफी रहेगा और आप ज्यादा कुछ ज्च जरूरत नहीं रहेगा जैसे आपका ये पास हो रहता है टैन का टैन को ये जरूर देख सकते हैं, sin, cos और 10 के जो graph है, को एक बार देख लेंगे, तो आपके लिए बहतर रहेगा, तो ये आपको देखने की बात है, मैं आपके टिक वगेरा नहीं लगवा रहा हूँ, सिर्फ आप से कहा रहा हूँ, एक बार आप देख लेंगे, ठीक न, और ये भई आपके लि ठीक है, ये range आपको हर हाल में पढ़िया तरीके से ध्यान रखना है, क्योंकि बिना इसके आपका काम बनने वाला नहीं, आपको range हर हाल में याद रहनी ही चाहिए, ठीक है, तो ये range आपको याद रखना है, इस बात को ध्यान रखीगा, आंगे पढ़ेंगे हम लोग, और अब आ जाते हैं, हम लोग सवालों लोग, तो कौन-कौन से ऐसे सवाल हैं, जो आपको टिक लगाने हैं, तो उधार नमबर एक आपलोग देखके जाएंगे, बड़ी है तो विलम्र में परशनावाली 2.1 तो 2.1 में और में बात करता हूं, तो मुख मान के लावा आपको ज सारी सवाल करे इसमें हम लोग आंगे बढ़ेंगे यहां पर आपको टिक लगाने अगर मैं बात कर मैं फ्रिशन रदन वालु कि यह सवाल लगा लेने कौन कोश्चन नमर 11, कोश्चन नमर 12, कोश्चन नमर 11, कोश्चन नमर 12, और ये 13 और 14, जो कि मैंने आपसे कह रखा है, कि आपको MCQ, NCRT के MCQ, Multiple Choice Question, यानि कि बहु विकल्पी सवाल, MCQ सवाल आपको किसी भी कीमत पे नहीं छोड़ने, ठीक है न, बहु विकल्पी सवाल आपको नह लगवा रहा हूं, कोश्चन नमर 11, 12, 13 और 14 में, ठीक है, कोश्चन 11, 12, 13 जोदा, ये आपको 2.1 के अंदर करने, इसके बाद आंगे बात करें, तो उधार नमर 13 आपको देखना है, देख लिजेगा, उधार नमर 4 आप देखने लिजेगा, ये आपका उधार नमर 3 है, 13 मै उधार नमर 4 ये, अच्छा, इसमें उधार नमर 5 में आप तिक लगाएंगे, भई ये इंपोर्टेंट लगाएंगे अप तिक, ठीक न, उधार नमर 5 के लिए बढ़िया वाला टिक लगा लिए, ये आपको मैं तिक लगवा रहा हूं, ठीक न, अब आते हैं हम लोग 2.1 मे 2.1 में कौन-कौन से सवाल हैं, जो आपको हर हाल में कर रहे हैं, और जिसमें आपको टिक लगाना है, चली, यहां पर आप कुछ नहीं देखेंगे, ठीके न, यहां आपको ज्यादा कुछ खास नहीं हा, कुश्यमर 4, कुश्यमर 4 पर आप टिक लगाएंगे बढ़िया वाल कुश्यमर 8 आपको करना है, ठीक है, एक कुछ नहीं पर आपको, कुश्यमर 8 के बाद आप टिक लगाएंगे, को शेमर आपके पस 10 दिख रहा है, को शेमर 10 आपके बढ़िया वाला यहां पर ने यह कोश्य enड़ हाल में कर लेंगे तो यहां पर अगर मैं बात कुछ्यां त कोश्यामर 13, 14 और 15 यह 3 MCQ सवाल आपको देखने के लिए मिल जाते हैं 2.2 के अंतरगर तो इतने सवाल पर बने के लगाते हैं यह आप सवाल पर टिक लगाते जाना अब आते हम लोग विविद उधारन में आपके पास एक ही उधारन देखने के लिए उधारन नमर 6 और यह आ सवाल आप से कई बार पूछा गया है रहो है यह वाल आप को ध्याय रखें कि 2023 में सभी पेपरों में में एक नंबर को पुछा गयाए आप नसे तो बहुत कुछ नहीं पूछा गया पिछले पाइपड और उसमें वह उपनी ब्युज् adesso दोएजेये साथ पेपर दो से एक के भी question नहीं पूछा गया तो अगर हम लोग consider करें 2023 के पेपरों के हिसाब से जिसको हमें करना नहीं चाहिए ठीक है ना क्योंकि पेपर का pattern change सब कुछ होता रहता हर साल कुछ न कुछ चीज़ें आपकी बदल सकती है तो इसमें मैं यह नहीं कहूँ कि नहीं पहले पेपर में chapter 2-15 नमबर का पूछ लिया गया था तो कुछ भी हो सकता है वह वाली बात है लेकिन मैंने आपको planning बता दी आपको करना क्या है और मैं को इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट कोश्चन भी बताते ही चल रहा हूं कि यह आपके लिए बहुत ही खास सवाल रहने वाले तो बेवित उधारन में आपके पास एक ही उधारना मच्छ है इसको आपको करना है फिर आ जाते हैं हम लोग भाई बेवित प्रशना वाली पर आपको सल लगाना है यह पहला वाल इसमें तू इसमें आप तीसरे में और साथमे में तीसरा और सातमा कर लिजिएगा, तीसरा और सातमा, काफी रहेगा आपके लिए, तो यह आपको कर लेना, इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ, तो कौन-कौन से आपको सवाल लगाने, तो भाई, यहाँ पर देख लिजिए, कुश्यमर 9, कुश्यमर 10, ठीके न, कुश्यमर 9, कुश्य नमर 13, 14, यह MCQ सवाल आपको करने ही करने, और इस प्रिकार से यह आपका पूरा मामला, चैप्टर नमर 2 के लिए, देखें, चैप्टर नमर 2 पहले से ही कम सा, सिलाइबस कम हुआ, और कम हुआ, उसमें भी मैंने इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट छार्ट के आपको बता द लेना है, इसके अलावा मैं एक समराइज कर देता हूँ कि हम लोगोंने कौन-कौन से सवाल हैं, जो इंपोर्टेंट, जो आपके NCRT, बुक के इंपोर्टेंट कोशन रहने वाले हैं, चैप्टर नमर 2 के लिए, कौन-कौन से हम लोगोंने टिक लगवाएं, इसके अलावा इसमें भी मैं आपको निट-पिकिंग करके देना चाहूंगा कि यह सवाल लगाई लेना, वालब ऐसे लोग हैं, जिनको नहीं कुछ करना है, बिलकुल आसी हैं, उनके लिए भी मैंने आपको इंतियाम कर दिया, कि वो कोशन तो आपको कर ही लेने हैं, ठीके ना, तो इंप बात करता हूं, उधारन में, उधारन तो भई हमारे पास 6 ही उधारन, 6 उधारन में से आपको यह आपको लगा लेने, पहला, दूसरा, पाच्वा, छट्मा, ठीके ना, इसके अलाव मैं बात करूं, एक्साइज 2.1 में, तो 2.1 में आपकी पास, दीके मुख मान के सवाल है नहाँ पर कोश्च अमबर 13 और 14, यह तो भई आपके बहुगी खलबी सवाल है, तो बहुगी खलबी सवाल तो छोड़ने हैं आपको, है ना, एक्सेसाइज 2.2 में अगर मैं बात करूं तो, एक्सेस 2.2 में मैं यह टिक लगवा है, कोश्च अमबर 4, 5, 8, 10, 10 के बाद आप पर पास कोश्च अमबर 13 और 14 जो हैं, वो, mcq सवाल है, इसमें कोश्च अमबर 14 कुछ खास नहीं है, लेकिन mcq का है, तो मैंने टिक लगवा दिया है, कोश्च अमबर 14 अगर छोड़ना चाहिए, तो छोड़ना चाहिए, तो छोड़ना सा लेंदी हो जाता है, तो अगर चाहिए, तो डारेक्ट उत्तर भी याद रख लेना, ठीक है, अगर आ जाए, लेकिन ये मैंने टिक लगवा दिया है, कोश्च नमर 2 के लिए, लेकिन इंतियार कीजिए, क्योंकि इस important question के अंदर से भी, मैं आपके लिए important question लेके आया हूँ, जो कि कुछ ये रहे, ठीक है, अगर ये उनके लिए, जिनको आपको रट लेने, इनको छोड नहीं है, ये उनके लिए भी हैं, जिनको वह भी सालवन नहीं पड़ा, तो मैं आप दो महीनी और पढ़ कि क्या कर लोगा, उनके वाले हिसाफ़ाल सिर्ष्टर में, इन जवालों को छोड़ना नहीं है, इन ज चोड़ दिया तो पहला दूसरा चटमा यह उदार इसके बाद 2.1 में अगर बात करते हूं कोश्चा में 11 13 14 और इसमें 2.2 में अगर बात करता हूं यह सारे सवाल 10 11 12 13 14 15 यह आपको हर हाल में लगाने और अगर मैं बात करते हूं बिविद की तो बिविद में आप पहला दू पूरे साल लगा और आप अपने लिए पूरी साल लगे रहे पढ़ाई करने के लिए फोडने के लिए पेपर एकदम जुटे रहे तो हम लोग इसी प्रकार से मोस्ट इंपोर्टेंट कोशन के साथ मिलेंगे अगले चैप्टर के साथ तक के लिए याद रखिएगा पढ़ते रहिए खुज रहिए आगे वरते रहिए मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेस आपको मिले इसके लिए बैल आइकन जरू पुर्दबाईएगा